दोस्तो अगर आप electronics या mobile repair के लिए एक best budget का और सबसे अच्छा multimeter खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा helpful रहेगी और useful भी रहेगी तो वीडियो को पूरा देखिए का skip मत किजिए और हाँ चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करके बैल आइकन को प्रेस कर लिजिए और इस वीडियो को लाइक करके ज्याज ज्यादा शेयर किजिए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो जिस multimeter की हम unboxing करने वाले हैं वो है United Company का दोस्तो बेसिकली बहुत सारे multimeter हमें मार्केट पर मिल जाएंगे इसी के copy version भी रहते हैं लेकिन दोस्तो ये वाला जो United का है best quality का multimeter है और इसकी performance बहुत अच्छी है और अगर हम इसके price की बात करें तो बिल्कुल अच्छे meter पड़े हैं देखिए यहां पर बिल्कुल सेम है इसमें कोई भी difference आप समझ में नहीं आएगा इसमें जो यह वाला मैं यूज करता हूं यह बिल्कुल हलका है और यह आप देखेंगे तो हाव यह कंपनी का यह इस तरीके से यहां पर लिखा हुआ है तो यहां पर मुझे भी लगा कि यह बितको अच्छी unit e लिखा हुआ है तो बहुत क्या उतर बहुत सारे आप मल्टी मीटर एक जैसे ही देखेंगे और वहां पर आप Infuse हो सकते हैं तो अगर आप original लेने जा रहे हैं तो दुकानदार को आप कह सकते हैं या आप dealer को कह सकते हैं वहीं हमाई original multimeter unity का देदीचे यहाँ पर यूनाइटी इस तरीके से दिखावना चीए देखिए और देखिए एक चीज है यह वाला भी best मल्टी मीटर है जो मैं यूज करता हूँ यूनिट ए का ये भी बैस्ट है लेकिन ये वाला मल्टी मीटर आप देख लिजे ये जो मल्टी मीटर है तो ये वाला मल्टी मीटर मुझे खास नहीं लगा तो इसमें बहुत सारी कमिया मुझे देखने को मिली तो यहां पर मैं इस मिना रहा हूँ कोई कमी मैं नहीं बता हुआ तो इस की अन्वक्षinh करूँगा सबसे आपको पहचान बता दी आप करतें सकी आप करतें की बाद सबसे पहले अन्वक्षिंग से पहले एक चीज और इसमें दिखा दिता हूं इसमें आपको Profess disappointed से को मिल जागा वैसे की लीज जैसा सभी मुंठी में होता है वैसे आपको देखने कर सकते हैं ज बिसी के लिए जो नए है उनको साथ पता नहीं होगा और जो पुराने हैं उनको अच्छी तरीके से पता होगा इसका यूज किस तरीके से किया जाता है और हाँ इसको यूज करने की वीडियो आप देखने चाहते हैं तो उपर आये बेटन में इसकी लिंक मैं दे दूँगा बहुत अच्छी तरीके से वहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा तो आप करते हैं इसके इन्वोक्सिंग की बाद चलिए इसको में कट कर लेता हूं तो यहाँ पर इस तरीके से में कट करने के बाद जल्दी से इसको निकाब लेता हूँ मल्टीमेटर निकल के आ चुका है यहाँ पर इसका यूजर मैनुवल यहाँ पर हमें मिल जागा अगर आपको अच्छी तरीके से इसके इस्ट्रक्शन में पढ़ सकते हैं तो अब मैं यहाँ पर मल्टीमेटर को मैंने निकाल लिया है और बिल्कुल अच्छी खासी बोडी ज्यादे वेट नहीं है कुछ ग्राम से में ही हो सकता है तो अब बात करते हैं इसके इंटरफेस की तो यहाँ पर देखे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर कुछ वार्निंग अगर इसमें लिकी हुई है जो आप पढ़ सकते हैं और 250 तक और यहाँ पर सक अब एक चीज़ देखें के जहां पर भी आपर दिखने हिए यहां तक होगा यहां से अपर को फिर दूसरे सब्सक् अगर आपका transistor NPN है यहाँ पर और PNB है तो इस तरफ आप इसको चेक कर सकते हैं तो यह है frequency वगरे टेस्ट करने का इसमा आप frequency वगरे टेस्ट कर सकते हैं तो फिर अगला आता ही यह है यह continuity बजर और आप इसको बीप मोड भी कहते हैं तो फिर आता है और हाँ इसको डायोड मोड भी कहते हैं यहाँ पर आप डायोड को चेक कर सकते हैं और यहाँ पर ओम से वगर में आप रेजिस्टेंस को चेक कर सकते हैं अगर रेजिस्टेंस ओम से वगर में है तो उसको चेक कर सकते हैं फिर यहां से 200 से लेके यहां पर 2000 के यह पूरा रिजिस्टेंस का ही सेक्षिन है यहां पर देखिए यहां पर पूरा रिजिस्टेंस का सेक्षिन है फिर यहां पर आप यहां पर आप जो यहां पर 200 200 Time 1000 Tian US से देख सकते हैं यह पूरा यहां से लेकर यहां तक के लिगा सेक्षिन यहां यहां पिर बीक्षी होल्ट आप चैक कर सकते हैं तो इस से स्मॉइमेर उहां दो रॉत हैा हम डार रहता है की आए तो अगर से से या वहां से कोई नजदीक की जगह से लेते हैं तो आपको बहुत सस्ता पढ़ जाएगा लेकिन मैं डेली से बहुत ज्यादा दूर रहता हूं तो मेरे को फिलाल यहां डेल सो रुपर में यहां पढ़ गया है तो आप देख सकते हैं कितना सस्ता यह मल्टी मीटर है और हां सारे मल्टी मिटर जो मैं इसी तरीके के लिता हूं बहुत अच्छे मल्टी मिटर क्योंकि अगर खराब भी हो जाता है तो ज्यादा कोई दुख नहीं हो ता क्योंकि इसका मातर प्राइजब dec hi तो देड़ सो रोपे के बजट में बहुत अच्छा मिल जाता है तो दोस्तों आपको यह वीडियो काफी पसंद आए को पसंद आए तो यार लाइक कर देना और शेयर जरूर कर देना और हाँ चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लेना तो आज के लिए बस इतना है फिर म हरते